Hello guys, welcome back to our channel jobs wale bhaiya। बात करेंगे फ्रेंड्स आज जिस वैकेंसी के बारे में, वो है साउथ सेंट्रल रेलवे की तरफ से निकाली गई वैकेंसी। और ये फ्रेंड्स आज से ही पाँच बजे से इसका शुरुआत होना है, ठीक है। पाँच बजे के बाद से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं और इसको तीन नवंबर तक आप लोग अप्लाई कर लेंगे, ठीक है। कुछ लोग यहाँ पे ज़रूर कमेंट करेंगे या फिर ये बोलेंगे कि ये तो अप्रेंटिसशिप है, तो बिल्कुल ये अप्रेंटिसशिप ही है और इकतालीस सौ तीन पोस्टों पे यहाँ पे निकली हुई है। Four thousand one hundred and three vacancies यहाँ पे निकाली गई है। और ऐसा नहीं है कि अभी केवल यहीं पे निकाली गई है, मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी और अभी और भी बहुत सारी रेलवेज़ में लगातार हम लोगों को अप्रेंटिसशिप देखने को मिल रही है। तो ऐसे में क्या होगा फ्रेंड्स, जो कम परसेंटेज वाले स्टूडेंट होंगे टेंथ क्लास के परसेंटेज पे यहाँ पे इनका मेरिट बना के सिलेक्शन कराया जाता है और जिसका जैसा परसेंटेज है उसके अनुसार सिलेक्शन हो ही जाएगा, क्योंकि बहुत सारे रेलवेज़ में यहाँ पर निकाला जा रहा है। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट होंगे उनका फ्यूचर यहाँ पर सिक्योर हो जाएगा। वीडियो में थोड़ा सा एक ट्विस्ट ये है फ्रेंड्स कि जो रेलवे से अप्रेंटिसशिप कर लेता है, समझिएगा इस चीज़ को, तो फ्यूचर में जब भी ग्रुप डी की वैकेंसी आएगी तो वहाँ पे उनको ट्वेंटी परसेंट यहाँ पे उनको प्रेफरेंस मिलेगा, ठीक है। जब वैकेंसी निकाली जाएगी तो जिन्होंने अप्रेंटिसशिप करी होगी, यानी कि ये जो फॉर्म अभी मैं बता रहा हूँ चार हज़ार एक सौ तीन पदों के लिए। और ऐसे ही फ्रेंड्स पिछली बार वैकेंसी भी में भी कुछ बताया गया था पोस्ट, तो बहुत सारी सीटों पे लगभग लगभग हर बार मैं मतलब बताता भी रहता हूँ और मैं ये कभी नहीं कहता हूँ कि ये वैकेंसी है, ये एक अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग है बारह महीने की। यहाँ पे पेड स्टाइफन मिलेगा आप लोगों को, सात या आठ हज़ार रुपया मिल जाता है और आसानी से आप अच्छी तरीके से यहाँ पे ट्रेनिंग लेके फ्यूचर में अपना एक करियर सिक्योर कर सकते हैं अगर रेलवे में आप जॉब चाहते हैं तो। अगर आप चाहते हैं कि नॉर्मली आपको जॉब मिल जाए और बहुत ही जल्दी जॉब की तलाश में है, तो अक्सर मैं बताता हूँ, फिर से आपको बता दूँ अगर आप पहली बार हैं तो, तो Relevel डॉट कॉम पे फ्रेंड्स आपको आना है। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला है, यहाँ पे देख सकते हैं Urban Company, 1mg, Cred, ठीक है, ये सब यूनिकॉर्न कंपनियाँ हैं जो मिलियंस में, मतलब सौ मिलियन से भी ज़्यादा इनका टर्नओवर होता है एक साल में, तभी यूनिकॉर्न कंपनीज बनती हैं। जैसे देख सकते हैं आप ग्रेड ग्रो। तो ऐसी कंपनियों में आपको क्या करना है, यहाँ पे रजिस्टर करना है। ये Relevel प्लेटफॉर्म फ्रेंड्स अनअकैडमी के द्वारा बनाया गया है, तो अनअकैडमी अभी इंडिया का नंबर वन प्लेटफॉर्म है इस क्षेत्र में, तो आप आंख मूंद के भी विश्वास कर सकते हैं। और यहाँ पे पैसे नहीं ले रही है ये, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो सभी कोई ट्राई करिएगा कर, लेकिन यहाँ पे ट्राई करने के लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो है आप ग्रेजुएट होने चाहिए या फिर फाइनल ईयर में होने चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन, ठीक है। यहाँ पे आपको आना है, रजिस्ट्रेशन करना है, अपना एक वीडियो प्रोफाइल बनाना है। कुछ लोगों का कमेंट था हिंदी में बनाए या इंग्लिश में, तो यहाँ पे बड़ी कंपनियाँ हैं तो फ्रेंड्स आपको इंग्लिश में बनाना ही अच्छा रहेगा, हिंदी में हो सकता है इफेक्टिव ना हो। और उसके बाद एक टेस्ट डेट सेलेक्ट करना है अपना और उस दिन आपको अपना टेस्ट देना है। सिलेबस वगैरह आपको सारी इसके website पे मिल जाएगी। तीन यहाँ पे टेस्ट यहाँ पे होते हैं, बिजनेस डेवलपमेंट में, एक फ्रंट एंड डेवलपमेंट में और एक बैक एंड डेवलपमेंट में। तो अपना यहाँ पे सिलेबस के अनुसार आप लोग ज़रूर अप्लाई करिए और पंद्रह दिनों के अंदर नौकरी पाइए, ठीक है। तो इसमें से कुछ स्टूडेंट सेलेक्ट भी हो चुके हैं, उन आप देख सकते हैं यहाँ पे स्लाइड में ये कुछ अचीवर्स हैं रिलेबल, जिन ऑलरेडी साढ़े सात सौ से ज़्यादा स्कोर करके इन लोगों ने इसमें अपना एक सीट पक्का कर लिया है और लगभग 10 लाख से ऊपर इनका पर एनम पे ही सिलेक्शन हो चुका है। तो आप भी हो सकते हैं इसमें, नीचे लिंक है डिस्क्रिप्शन में, चाहिए अभी रजिस्ट्रेशन करिए और अपना एक सीट पक्का करिए। चलते हैं बैक टू वैकेंसी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स सबसे पहले अप्रेंटिसशिप की जब बात आती है तो सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट है यहाँ पे कि ज़रूरी ये है कि आप आईटीआई पास होने चाहिए। 50% मार्क्स यहाँ पे मांगा गया है आईटीआई में। तो अगर आप आईटीआई पास हैं, ट्रेड में अभी आपको दिखा देता हूँ कौन कौन सा है, तो वहाँ पे आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पे railway establishments where act apprenticeship training to be imparted, आप इनमें से सिलेक्ट कर सकते हैं। पूरी सीट इस पीडीएफ में आपको मिल जाएगी, जो कि डिस्क्रिप्शन में मैंने इस पीडीएफ का लिंक डाला हुआ है, आप लोग वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे ट्रेड देखिए, AC mechanic, carpenter, diesel mechanic, electrician, electronic mechanic, fitter, machinist, MMMT, MMW, painter और वेल्डर। 4103 वैकेंसियाँ टोटल है। आप अपने कास्ट के अनुसार देख सकते हैं। और ओबीसी वाले जो होंगे अपना क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट लगाएंगे, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट के जो भी वैकेंसी हो या अप्रेंटिसशिप हो वहाँ पे क्रीमी लेयर ही लगाया जाता है। जो नहीं लगाते हैं उनको बाद में दिक्कत का सामना करना पड़ता है, वो बहुत पहले से मैं बताता आ रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे सिलेक्शन कैसे होगा आप देखिए, यहाँ पे the candidate must have tenth class pass होना चाहिए और आईटीआई आपका होना चाहिए। ये तो हो गया, आपको पता है, मैंने बताया ही था। और ये देखिए फ्रेंड्स, आपको एज का क्राइटेरिया क्या है, 15 साल आपके कम से कम एज होनी चाहिए और 24 साल मैक्सिमम, ठीक है। अगर 24 साल से आप ज़्यादा हैं तो आपको छूट मिलेगी, लेकिन अगर आप ओबीसी या एससी एसटी हैं तो ओबीसी को 5 साल और एससी सॉरी ओबीसी ओबीसी को 3 साल की छूट मिल जाएगी और एससी एसटी को फ्रेंड्स यहाँ पे 5 सालों तक एक्स्ट्रा छूट मिल जाएगी, यानी कि एससी वाले 29 साल तक अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए डेट का दिया हुआ है कि कितने से कितने तक अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है तो आप लोग इजीली अप्लाई कर पाएंगे, चार दस संतानवे से चार दस दो हज़ार छः तक जनरल वाले। ठीक उसी प्रकार से यहाँ पे कास्ट वाइज दिया हुआ है। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे देखिए मोड ऑफ सिलेक्शन जो इंपॉर्टेंट हो जाता है, यहाँ पे लिखा हुआ है फ्रेंड्स कि selection of the eligible candidate for the imparting training under the apprenticeship act 1961 will be based on the merit list which would be prepared taking the average of the percentage marks obtained by the candidate in class 10th matriculation with 50% aggregate marks and ITI examination uh, giving equal uh, weightage to both, ठीक है। तो यहाँ पे 50-50% आपका जोड़ लिया जाए आईटीआई और 10th का, तो उसी के अनुसार यहाँ पे आपका मेरिट बनाया जाएगा और आपकी सिलेक्शन हो जाएगी। 100 रुपये यहाँ पे फ्रेंड्स फ़ी लग रहा है अगर आप ओबीसी और एससी एसटी के कैंडिडेट हैं तो, और अगर आप S C S T sorry OBC और जनरल के कैंडिडेट हैं तो, और एससी एसटी के लिए यहाँ पे कुछ लिखा नहीं हुआ है कि छूट है या नहीं, तो हो सकता है कि उनको भी 100 रुपये देना पड़े। नहीं, यहाँ पे लिखा हुआ है friend, sorry, S C S T और फीमेल कैंडिडेट के लिए कोई यहाँ पे पैसे नहीं लग रहे हैं, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें आपको क्लियर करनी थी। सीट वाइज आपको सारा डिटेल पीडीएफ में मिल जाएगा कि कौन से सेंटर पे कितनी सीटों में वैकेंसी निकाली गई है, उसी अनुसार आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं जैसे, ठीक है, सी एस आर तिरुपति, तो यहाँ पे 26 सीटों के लिए है और यहाँ पे ट्रेड का नाम है। ठीक उसी प्रकार ये बहुत लंबा पीडीएफ है, तो आप अपना देख लीजिएगा, जहाँ मन करेगा वहाँ अप्लाई कर सकते हैं सीट के अनुसार।
इसकी ऑफिशियल website इस पीडीएफ में आपको मिल जाएगी और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक में भी मैंने डाल दिया हुआ है। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स कि सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी अभी तक, और अगर नहीं समझ में आए होंगी तो कमेंट करिएगा, आपका कमेंट मैं पढ़ता ज़रूर हूँ और उसी के अनुसार आगे की वीडियोस में बनाया करता हूँ। यहाँ पे आप देखिए फ्रेंड्स कि यहाँ पे ऑफिशियल website भी दिया हुआ है W W W dot S C R dot Indian railways dot gov dot in. तो इंतज़ार करिए फ्रेंड्स हमारे किसी नए वीडियो का, तब तक के लिए धन्यवाद।